नमस्कार फ्रेंड्स, क्या हाल है? आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Chal mere ghode। Friends, कल है पंद्रह फरवरी, कल मैसूर रेस है। So friends, Mysore race card मेरे सामने है और उससे पहले बात करते हैं आज हैदराबाद की। सो फ्रेंड्स, आज हैदराबाद रेस कैसी रही आप लोगों की? आशा करता हूँ अच्छी रही होंगी और कुछ ना कुछ अर्न किया होगा, और अगर बहुत ज़्यादा खेलते रहे होंगे तो शायद नुकसान में जा सकते हैं। इसीलिए कम गेम्स खेलें, दो तीन गेम सेलेक्ट करें और उन्हें खेलें, वो ज़्यादा बेटर है। सो फ्रेंड्स, अब ये देखिए आज का हैदराबाद जो मैंने टिप्स दी थी। हैदराबाद की पहले पे मैंने स्किप किया बताया था, दूसरी पे फोर विन, तीसरी पे वन विन, चौथी पे छः दो एक या दो छः एक हो सकता है, पांचवी मैंने कहा था स्किप नहीं तो चार प्लेस अच्छी आ सकती है, छः पे चार विन प्लेस, सात पे छः विन प्लेस, सात प्लेस और आठवीं पे दो विन प्लेस और दस और नौ टी एच पी बताया था। नौवीं पे थ्री टू फाइव और दसवीं पे स्किप कहा था या कहा था one place is very good, try each way. So friends, ये देखिए रिजल्ट है आपके सामने। सिर्फ पहली वाली मेरी स्किप मैंने आपको बोली, सेकंड मैंने चार विन प्लेस बोला, चार प्लेस आया, थर्ड में वन विन प्लेस बोला, वो विन प्लेस दोनों हुआ वो, और फोर्थ पे सिक्स टू वन बोला, सिक्स टू फोर रिजल्ट आया। फिफ्थ मैंने चार प्लेस या स्किप बोली थी तो चार विन है। सिक्स्थ रेस बिल्कुल फ्लॉप गई, चार विन प्लेस था, अक्षय कुमार बहुत बुरी तरह पिटा, शायद ये गेट पे अड़ गया था। उसके बाद फ्रेंड्स सातवीं पे छः विन प्लेस और सात प्लेस था, तो छः विन तो हुआ नहीं, सात प्लेस विन हो गया। आठवीं रेस दो विन प्लेस था फ्रेंड्स, ये भी बिल्कुल हटके हुई, गलत गई। नौवीं रेस तीन दो पाँच बोला था, थ्री विन हुआ, और लास्ट पे बोला था one place, so one place आया। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की रेस। देखा, जैसा कि आपको हमेशा बताता हूँ, सारी रेस प्रिडिक्ट करना नॉट पॉसिबल. किसी दिन किसी का लक हो तो वो बोले जो और वो क्लियर हो जाए, क्योंकि हम हैंडीकैपिंग करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं, कैलकुलेशंस के अनुसार उन रिकॉर्ड्स चेक होते हैं, हॉर्स का वेट, हॉर्स का रेटिंग, स्पीड, जॉकी सब चेक होने के बाद फिर भी घोड़ा तो घोड़ा है, कूद गया, नहीं भागा उतनी तेज, हल्का सा, और फर्स्ट सेकंड थर्ड में क्या दिक देरी है, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स की।
सो फ्रेंड्स, उतनी कैलकुलेशन नहीं अच्छी होती हैं कि कोई कंप्यूटर तो है नहीं, घोड़ा है, कुछ भी हो सकता है। इसीलिए आपसे एक बार जो मैं बात हमेशा रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरा काम है बताना, खेलना ना खेलना आपके ऊपर डिपेंड करता है, अपने विवेक से खेलें और कोई भी आपको सारी रेसें नहीं बताएगा। आपकी स्टार्टिंग की एक दो रेस आ जाएं, वो लेके आराम से बाकी रेसेस का मज़ा लें ताकि घर प्रॉफिट लेके जाएं। तो फ्रेंड्स, टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं चलता हूँ अब कल की रेसेस में। सो फ्रेंड्स, कल की जो फर्स्ट रेस है मैसूर की, वो है 1400 मीटर की ढाई बजे से। सो फ्रेंड्स, लगता है मीटर बताने में ज़्यादा टाइम लगता है तो मैं आपको शॉर्ट में बताता हूँ। फर्स्ट रेस में जो मुझे पसंद है वो नंबर वन। सो फ्रेंड्स, कल Mysore race number one, horse number one, country space, jockey के साई, ये मुझे पसंद है। मौके पे आप देख लें इसको विन प्लेस जैसा भी आपको वहाँ ऑड्स के साथ समझ आए। अदरवाइज़ घोड़ा अच्छा है और बोर्ड पे तो ज़रूर रहेगा। सेकंड रेस फ्रेंड्स तीन बजे से है, 1200 मीटर की। इसमें horse number twelve big time bay, jockey है इस पे छोटू कुमार, छोटू जसवार। सो फ्रेंड्स, ये एक अपसेटर है, ये घोड़ा कुछ कर सकता है अपसेट, तो इस पे आप वॉच रखें और अगर ऑड्स ठीक लगते हों तो आप इसको थोड़ा बहुत लगा सकते हैं। थर्ड रेस फ्रेंड्स जो कि है 1200 मीटर की साढ़े तीन बजे से। इसमें फ्रेंड्स जो मुझे पसंद है वो तीन घोड़े पसंद आ रहे हैं। नंबर वन थर्ड रेस में number one Willow Glen, jockey D S Deora. D S Deora बाहर का जॉकी है, दिल्ली का अच्छा जॉकी है। सो कल ये तीन रेसेस के लिए आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स डी एस डियोरा पे खास ध्यान रखना तीनों रेसों पे। इनकी तीनों रेस जो है मेरे ख्याल तीन, चार और पाँच, इसमें दो रेस पे तो एक पे विन, एक प्लेस तो कम से कम इनकी बनती है। सो कल आप वन पे इस रेस में नज़र रखें तो वन को आप विन प्लेस ज़रूर करें, इसमें अच्छी उम्मीद लग रही है। उसके बाद आठ नंबर प्लेस के लिए अच्छा है और पाँच number. So friends race number three में वन एट फाइव। उसके बाद आगे चलते हैं हम रेस नंबर फोर जो कि 1600 मीटर की है चार बजे से। सो फ्रेंड्स थोड़ी लंबी रेस है 16 मीटर की, बारह घोड़े हैं इसमें। इसमें फ्रेंड्स बारह की प्लेस आप कंफर्म मानो। हॉर्स नंबर ट्वेल्व Chilli Breeze jockey Arshad Alam place में ज़रूर आएगा। मुझे लगता है ये प्लेस आनी चाहिए और इसमें आप सात की प्लेस और लें। सात की और सात के साथ मुझे अश्व ए इमरान खान आठ नंबर भी अच्छा लग रहा है, लेकिन आप इसमें सात की प्लेस ज़रूर लें। Twelve place and seven place in four. Race number four में twelve and seven place. Sorry थोड़ी डिस्टर्बेंस हो गई थी। So now friends race number five, five में ढाई बजे से साढ़े चार बजे से है चौदह सौ मीटर की। रेस नंबर फाइव में हॉर्स नंबर फाइव आप विन प्लेस पे रखिए और छः नंबर को प्लेस पे लीजिए। So friends race number five में मुझे जो पसंद है वो five and six. Six race में सोलह सौ मीटर की पाँच बजे से, इसमें फॉर विन छः number and for place five and eight. जो भाई कह रहे थे S H P T H P, आप S H P T H P five and eight पे देख सकते हैं। छः for win. Last race of tomorrow, Mysore की कल लास्ट रेस जो कि साढ़े पाँच बजे से है, चौदह सौ मीटर की। फ्रेंड्स इसमें ग्यारह नंबर और सात नंबर मेरी चॉइस है, ग्यारह नंबर और सात नंबर। सो फ्रेंड्स ये थी मेरी मैसूर की चॉइस। आप लोग ध्यानपूर्वक खेलें, अपने विवेक से खेलें। मेरा चैनल लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइबर्स मेरे जो हैं, मैं सुबह एक वीडियो और डालता हूं जिसके पास सब्सक्राइब होता है, और सब्सक्राइब करने के बाद आप उसमें एक बेल आइकन होता है, घंटी बनी होती है, उसको दबा के उसके सबसे टॉप वाली ऑल को क्लिक कर दें, ताकि मैं जो सुबह अपडेट देता हूँ वीडियो का आप उसको ज़रूर देख सकें। और अगर कुछ चेंजेस होते हैं या कुछ और रात को मैं जब चेक करता हूँ और देखता हूँ कुछ नाइट आउट से और कुछ उससे भी कुछ सहारा मिलता है तो कुछ चेंजेस होते हैं, तो फ्रेंड्स मैं आपको ज़रूर बताता हूँ। So please like and share my video और सब्सक्राइब करें। Thank you friends, be careful, ध्यानपूर्वक खेलें। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।